हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है। क्लास ट्वेल्थ हिंदी के कुछ ऐसे टिप्स mp board के सभी बच्चों के लिए जो ट्वेल्थ क्लास में है और हिंदी में अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा, हिंदी में आपको अब कैसे पढ़ना है, किस प्रकार से आपको पढ़ना है कि ताकि आपके अच्छे अंक आ सकें, या ऐसे बच्चे जो बिल्कुल अभी तक में नहीं पढ़े हैं, बिल्कुल आप अभी तक में क्या कर रहे थे कि ये मतलब थोड़ा सा फिजिक्स केमिस्ट्री पे फोकस कर रहे थे या बायोलॉजी मैथ्स में फोकस कर रहे थे, हिंदी में आप फोकस नहीं कर पाए, तो अब कम समय में आपको हिंदी में क्या-क्या पढ़ना चाहिए, क्या-क्या नहीं पढ़ना चाहिए, हम किस प्रकार से पढ़ें ताकि हमारे अंक 60-65 अंक आसानी से आ जाएं, और या कि अभी तक आप कुछ भी नहीं पढ़े तो आप 40-45 भी ले आ सकते हैं तो पास हो सकते हैं। तो इसके कुछ टिप्स हैं जो आप फॉलो करें तो हो सकता है कि आप अच्छे अंक ला सकते हैं। पहली बात तो इसमें जो भी मेरे पढ़ाने लायक होगा, जो भी टॉपिक मैं पढ़ा सकता हूं वो मैं प्रोवाइड कर ही दूंगा। जैसे यहां पर मैं एक चीज आपको बता दूं, आपका जो यहाँ पे भाषा बोध है, यहाँ पर थोड़ा सा ब्लूप्रिंट देखें, पूरा संशोधित ब्लूप्रिंट यहाँ पर, तो भाषा बोध और काव्य बोध दोनों हैं, साथ में अपठित गद्यांश है, पत्र लेखन है, अनुच्छेद लेखन एवं निबंध लेखन, ठीक है। तो इन टिप्पणियों पर मैं चर्चा कर लूंगा, मतलब इन प्रकार के किस प्रकार से क्वेश्चन आएंगे। यहां से मैं जैसे आपका 9 अंक हो गया काव्य बोध, भाषा बोध 12 अंक हो गया, इसके बाद अपठित बोध 3 अंक हो गया, पत्र लेखन 4 अंक, 4 अंक ये, तो कुल मिलाकर के इसको यदि आप ऐड करोगे तो ये 21 हो गया, 21 3 कितना हो गया प्यारे बच्चों, 21 3 24, 24 4 हो जाएगा 28, 28 4 32, तो 32 अंक तो मुझ पर छोड़ दीजिए, ये मेरा काम है आपको कंप्लीट कराने का। 32 अंक का पोर्शन मैं अभी आपको 10 दिन में कंप्लीट करा दूंगा और आपके 100% अंक आ जाएंगे। लेकिन यहां से 32 अंक तो मैं करा दूंगा, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे जो आरोह है, यहाँ पर देखिए भाग 2, काव्य खंड और गद्य खंड, इसको किस प्रकार से पढ़ना है, वितान 2 और अभिव्यक्ति और माध्यम। अभिव्यक्ति और माध्यम तो बिल्कुल सिंपल है, मैं आपको बताता, बताना चाहता हूं इसमें कुछ ऐसे टिप्स जो आपको फॉलो करना है। जैसे आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन है उसमें से प्यारे बच्चों, जैसे आपका ऑब्जेक्टिव आने वाला 28, यहां पर थोड़ा मैनेज करिए, 28 नंबर के ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं, ठीक है। इसमें से 4 अंक के आप इतना सोच लो कि लेखक, लेखक और जो कवि हैं उनके पाठ का नाम, पाठ का नाम यदि इतना आप तैयार कर लेते हो पाठ का नाम, तो 4 अंक आपका क्लियर हो जाएगा। किस पाठ के लेखक कौन है और किस मान लीजिए गद्य खंड के कवि कौन है, तो ये आपको क्लियर करना है। तो पहला जो टास्क है आपके आरोह भाग 2 या आपका गद्य खंड या काव्य खंड, जिसमें भी जितने भी कवि और लेखक हैं, जितने भी कवि और लेखक हैं उनके पाठ के नाम लिखना है कि कौन से पाठ के कवि कौन से हैं, लेखक कौन से हैं।
इतना हो गया। इसके बाद मेरे बच्चों एक क्वेश्चन आता है लेखक परिचय। क्या? लेखक परिचय। इस पर भी मैं आपको पूरा विधिवत वीडियो बनाकर प्रोवाइड कराऊंगा। यदि आप इसके साथ साथ आप रचनाएं याद कर लेते हैं, क्या रचनाएं, कि मान लीजिए हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, इनकी दो रचनाएं, लेखक परिचय या कवि परिचय जो आपका है, मैं यदि आप कहूं कवि परिचय, कवि परिचय ये कितने अंक का आता है, तो कवि परिचय तीन अंक का आएगा mp board में, ठीक है, mp board में। यदि आपसे रचना बन रहा है तो एक अंक ऑलरेडी बन जाएगा। दो अंक आप कैसे लाएंगे, भाषा शैली क्या लिखना है, उसकी भाषा क्या है, ठीक है, साहित्य में स्थान ये कैसे लिखना है, ये तो मैं आपको टिप्स बता दूंगा कि किसी भी कवि का कवि परिचय कैसे लाएं, लिखें और आपको तीन अंक में कैसे तीन अंक मिल सकते हैं। तो कवि परिचय और लेखक परिचय ये तीन तीन अंक के क्वेश्चन आ सकते हैं, या हो सकता है दो दो, अब पैटर्न चेंज हो चुका है तो दो दो अंक का भी आ सकता है। तो समझ लो मैं मोटा मोटा लगा लेता हूं चार अंक, तो चार अंक आप यहां से क्लियर कर लेते हैं। तो चार अंक यहां से, चार अंक यहां से, मतलब आठ अंक हो गया। आठ अंक आप यहां से ही बिल्कुल सिंपल तरीके से आप ऊपर ज्ञान निकालो, आप पूरा पाठ नहीं पढ़े हो, प्रश्न उत्तर आपसे नहीं बन रहा, फिर भी आप इतना कर पाओगे, ठीक है, इतना क्लियर। अब आपको यदि मैं कह दूं प्यारे बच्चों कि जैसे आपका आएगा एक गद्य खंड दे देगा, उसका संदर्भ और प्रसंग लिखने को, तो यदि आप पाठ का नाम और लेखक का नाम लिख देते हैं तो आपके पास एक गद्य खंड आने वाला है, एक गद्य खंड आएगा, ठीक है, ये तीन अंक का, और एक पद्य खंड आएगा, पद्य खंड आएगा, ये तीन अंक का। तो प्यारे बच्चों आपको संदर्भ प्रसंग लिखना रहेगा दोनों में। तो यदि आपसे पाठ का नाम और लेखक और कवि, ये नाम आपको पता है कि कौन से पाठ के कवि कौन से, कौन से पाठ के लेखक कौन से, ये चीज अध्याय गद्य पद्य के लेखक कवि के नाम याद है, तो फिर आप प्यारे बच्चों आसानी से संदर्भ और प्रसंग लिख सकते हो। क्या? संदर्भ और प्रसंग। तो यहां से भी आपके डेढ़ डेढ़ अंक क्लियर हैं। आप बिल्कुल नॉर्मल केवल आप पाठ का नाम और लेखक और कवि का नाम लिख रहे हैं, याद कर ले रहे हैं, एक से दो बार लिख ले रहे हैं, तो डेफिनेट आपसे याद हो जाएगा और इससे भी आपके तीन अंक मिल जाएंगे। मतलब चार अंक, चार अंक और तीन अंक, इतना आपको फोकट में मिल रहा है बस मात्र एक दिन में तैयार करने में। आप एक दिन में तैयार सभी पाठ का नाम लिखो और जो भी गद्य खंड और पद्य खंड में जितने भी पाठ जितने अध्याय हैं उनके सामने लेखक और कवि का नाम लिख लो, कौन से अध्याय के कौन से कवि या रचना जो है आपके पास जो रचनाकार है उनके नाम लिख लो और साथ में दो दो रचनाएं लिख लो। इसको एक चार्ट बना लो, एक दो घंटे आप प्रिपेयर करो, इससे आपको समझ लो इतने अंक मिलने वाले हैं। मैं आपको कंप्लीट हिंदी का पूरा सुटेबल तरीके से आपको माध्यम समझाऊंगा। जैसे एक मैं आपको गद्य खंड प्रोवाइड कर दूंगा, फिर कैसे इसको लिखना है, पद्य खंड मैं प्रोवाइड कर दूंगा कैसे लिखना है, ये चीज आपको समझना है। ओके, तो इतना समझ गए, यहां से इतना क्लियर आप अंक प्राप्त कर सकते हो। इसके बाद आपका आ जाता है जैसे यहाँ पे काव्य बोध और भाषा बोध, तो काव्य बोध और भाषा बोध में अब कुछ बच्चे तो रस खोल लेंगे, पूरा रस ही रटते रह जाएंगे, ऐसा नहीं। आपके सिलेबस में कौन-कौन से रस हैं और क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जाएंगे, ये चीज आपको नोट डाउन रखना है। जैसे यहां से काव्य बोध में से ऑब्जेक्टिव 5 अंक का आना है, मतलब छोटे-छोटे चीजों पर ज्यादा फोकस करना है। 5 अंक तो आपका ऑब्जेक्टिव बन रहा है, 2 अंक के 2 क्वेश्चन, मतलब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यहां से बनना ही नहीं है। ऐसे ही प्यारे बच्चों आपका भाषा बोध है, इसके मैंने एक दो वीडियो ऑलरेडी मैंने कराए हैं, शायद आप लोगों ने देखा होगा कि रस किसे कहते हैं, रस के प्रकार, रस जो भी क्वेश्चन बनते हैं, छंद से जो क्वेश्चन बनते हैं। जैसे यहाँ पे दिखा है, लिखा है छंद परिचय एवं प्रकार, छंद में से दोहा, चौपाई, सोरठा, कवित, सवैया। अब मैं आपको समझाऊंगा, छंद जब लाऊंगा अभी वीडियो तो दोहा, चौपाई, सोरठा, कवित, सवैया, इसमें 1 2 3 4 5 ही छंद पढ़ना है, तो पांचों छंदों को मैं आपको समझा दूंगा। क्लियर। इसके बाद अलंकार की बात करें तो अलंकार का परिचय है, प्रकार में मानवीकरण, पुनरुक्ति प्रकार, संदेह, भ्रांतिमान, विरोधाभास, इतना ही पढ़ना है। तो आपको कुछ चीजें नोट डाउन रखना, कुछ चीज समझना है, ये नहीं कि आप पूरा छंद ही पढ़ने लग जाओ। अब, अब आपका एग्जाम का टाइम आ गया है तो आपके पास 15 दिन है, तो अब आपको छंद भी पढ़ना है, तो छंद में से जो छंद आपके एग्जाम में आने वाला है, जो बच्चा यही नहीं जानता कि छंद में कौन कौन चीजें आएंगी, आप पूरा छंद पढ़ते रह जाओ, आ, मतलब वर्णिक छंद, मात्रिक छंद, दसों छंद है, सबको पढ़ते रह जाओ, ऐसे में तो दिक्कत हो जाएगी ना। तो आपको वही चीज पढ़ना है जो एग्जाम में पूछा जाने वाला है। इसके बाद आप जैसे भाषा बोध में प्यारे बच्चों तत्सम शब्द पढ़ लो, तद्भव प्रत्यय, उपसर्ग। अब इसमें भी कुछ चीजें ऐसी है जो आपको पढ़नी पड़ती है, कुछ नहीं, पुराने प्रीवियस ईयर का पेपर देखो कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपका मॉडल पेपर देख लो। आप यदि, अ, क्वेश्चन बैंक लिए हैं तो ठीक है, नहीं क्वेश्चन बैंक आप हमसे ले सकते हैं, थोड़ा सा हम चार्ज रखें, लेकिन आप 20 रुपए में एक सब्जेक्ट का क्वेश्चन बैंक आप ले सकते हैं। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार से आप क्वेश्चन बैंक से भी देख सकते हैं। आपके पास हिंदी का दिग्दर्शिका होगा या कि आपके पास बुक में भी तत्सम तद्भव शब्द होंगे, तो ऐसे में आपको तैयारी करना है। यहां पर आपका जो निबंध लेखन है ये 4 अंक का, बिल्कुल आप सिंपल तरीके से यदि एक दो निबंध तैयार कर लेते हैं, जैसे आज की डेट में सबसे ज्यादा तकनीक का प्रयोग किया जा रहा है, तकनीक में जैसे कंप्यूटर साइंस, दो चीज तो है ही है, लेकिन इस टाइम पे महामारी कोरोना, कोरोना पर भी आपको तैयार करना, कोरोना सबसे ज्यादा अपडेटेड है और कोरोना का आना का, आ, मतलब कोरोना का जो निबंध है आने का फुल चांसेस है। जैसे आपके पास 4 है, 4 अंक का आएगा निबंध, तो अब पूरे 2 पेज तो लिखना नहीं है, मतलब लगभग 1.5 पेज आपको लिखना है, ठीक है। तीन, पहले तो क्या होता था 3 से 4 पेज, इन 2 पन्ने लिखा जाता। मैं अपने जमाने में 2 पन्ने लिखा था, उस समय पर्यावरण का आता था सबसे ज्यादा, पर्यावरण और, अ, पर्यावरण का महत्व, पर्यावरण का दुष्प्रभाव, पर्यावरण के ऐसे क्वेश्चन आते थे, या आता था कि आपके, अ, विज्ञान में क्या वरदान और अभिशाप, इस पर आता था। लेकिन आज की डेट में सबसे ज्यादा जो वायरल है, पॉपुलर है, वो कोरोना वायरस है। तो ये आपको पत्र लेखन में, सॉरी, अ, निबंध लेखन में इस पर फोकस करना, इसका भी वीडियो अपलोड कर दूंगा मैं, आप बिल्कुल चिंता ना करें, निश्चिंत रहें। अब बस बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आपका mp board में जो भी बच्चा जुड़ा हुआ है, मैं आपको विधिवत सभी सब्जेक्ट यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ।
तो अपठित बोध में आपको कैसे लिखना है, अपठित बोध तो भैया गद्यांश पद्यांश कुछ भी हो सकता है, ये तो किताब से देखिए जो कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि उसी में से ढूंढो उसी में से लिखो, ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। तो अंशी जैसे पैसेज इंग्लिश में आता है उसी प्रकार हिंदी में भी आता है। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आसानी से कर सकते हो। तो मैं गारंटेड कहता हूं कि यदि आप ऐसे टिप्स फॉलो करो जो मैं आपको बता रहा हूं, अभी तक आपने हिंदी कुछ नहीं पढ़ा फिर भी आप साठ नंबर तो आसानी से, अस्सी में साठ नंबर आसानी से ला सकते हैं, बिल्कुल बहुत कम समय में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आज आप ये वीडियो में कुछ नए ची-, चीजें सीखे होंगे, नए टिप्स सीखे होंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।